हेलो साथियों, मैं आप सब लोगों को अपने इस एजुकेशनल चैनल पे हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सबको मालूम है कि सिक्सटी सेवेंथ bpsc का मेंस परीक्षा जल्द ही होने वाला है। तो इस कड़ी में आज हम लोग आज जो है आपके बीच में लेकर के आ चुका हूँ अठारह सौ सत्तावन ki kranti से संबंधित जो सभी महत्वपूर्ण प्रश्न पिछले वर्षों में पूछे गए हैं और इस वर्ष भी पूछे जाने की संपूर्ण संभावना यहाँ पर बताई जा रही है। तो हम लोग डीपली इसको समझने की कोशिश करेंगे कि किस किस तरीके के सवाल जो है वो सड़सठवीं bpsc में जो है वो बन सकते हैं अठारह सौ सत्तावन ki kranti से संबंधित, और पिछले वर्षों पिछले वर्षों में इस टॉपिक से जो है वो कितने सवाल पूछे गए हैं, सबको हम लोग देखने वाले हैं। फ्रेंड्स, आप लोगों को जैसा मालूम है कि जो है मेंस की परीक्षा में बेसिकली जो होता है आपके पास जो है वो तीन पेपर्स की परीक्षा आप लोगों को देनी पड़ती है जिसके मार्क्स ऐड किए जाते हैं, जिसमें एक होता है आपका जीएस पेपर वन, उसके बाद होता है जीएस पेपर टू, उसके बाद आप कह सकते हैं कि आप कहिएगा कि एक ऐच्छिक विषय होता है। उसके अलावा आपको सामान्य हिंदी का भी एग्जाम देना पड़ता है, लेकिन जिसका मार्क्स ऐड नहीं होता है। तो जीएस पेपर वन में आप लोगों को एक टॉपिक पढ़ना है, आप भारत का आधुनिक इतिहास एवं भारतीय संस्कृति, जिसमें आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से सभी संबंधित जो है वह सवाल आपके सामने देखने को मिलते हैं। तो आज हम लोग देखेंगे, इसको डीपली समझेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना वक्त गवाए हम क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि किस किस तरीके के सवाल जो है यहाँ पर पूछे गए हैं पिछले वर्षों में और इसको हम किस प्रकार से जो है समझ सकते हैं। तो मैंने आपके लिए जो है एक कंप्लीट जो है इसका एक पीडीएफ ही तैयार कर दिया, जिसके माध्यम से मैं आप लोगों को समझा सकूं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आपके सामने है। सबसे पहले आप ये ऊपर के तीन क्वेश्चंस को आप अभी फिलहाल भूल जाइए। मैं आपको टॉपिक वाइज सारे क्वेश्चंस भी बताऊंगा कि किस तरीके से आपके परीक्षा में ये सवाल पूछे गए हैं। अगर आप लोगों का रिक्वेस्ट भी आएगा तो मैं आप लोगों को इस पर एक कंप्लीट आंसर राइटिंग का भी जो है वो कुछ प्रोवाइड करवाने की कोशिश करूँगा, कुछ हेल्प आपको मैं कर सकता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहला सवाल है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के क्या कारण थे, बिहार में इसका क्या प्रभाव पड़ा। तो आपको देख सकते हैं कि ये सवाल जो है वो पैंसठवीं bpsc 2020 में पूछा गया था और इस वर्ष भी इस सवाल के आने की जो है वो काफ़ी ज़्यादा संभावना। आपको मैं इसी मैं इसी वीडियो के माध्यम से क्लियर कर दूंगा कि bpsc जैसे बड़े एग्जाम में भी जो मेंस की परीक्षा में जो होते हैं वो बहुत सारे क्वेश्चंस रिपीटेड होते हैं, यानी एक ही सवाल को कई बार पूछा जाता है। तो आप जो आपको जो सवाल बताया जा रहा है उसको आप लोग अच्छे से आंसर राइटिंग में प्रैक्टिस कर लें, ताकि जो है अगर आपके सामने ये सवाल आपको देखने को मिलते हैं तो निश्चित आपको जो है इससे हेल्प होगा। तो ये पहला सवाल था अठारह सौ सत्तावन ki kranti के क्या कारण थे, बिहार में इसका क्या प्रभाव पड़ा। आपको देखिए बेसिकली जितने भी चीज़ें पढ़नी है आपको उसमें बिहार को आपको रिलेट करके देख लेना है कि इससे बिहार पर क्या इफेक्ट पड़ा, बिहार में किसने नेतृत्व किया था। साथ ही साथ आप कह सकते हैं कि बिहार के बिहार में जो आप कह सकते हैं कि बाबू कुंवर सिंह ने इसको लीड करने का कोशिश किया था जगदीशपुर से, तो उनका क्या क्या योगदान था इस क्रांति में, देखिएगा आगे उससे भी संबंधित जो है वो सवाल आपके सामने दिखेगा। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हम अपना जो दूसरा सवाल जो पूछा गया इसी टॉपिक से वो क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह आप लोग देख सकते हैं, इसकी सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बिहार के योगदानों की विवेचना करें। तो देख सकते हैं कि जैसा मैंने आपको बताया कि कोई भी टॉपिक अगर आपको पढ़ना है तो उसको बिहार से रिलेट करके पढ़ लेना है, क्योंकि bpsc की यही खासियत है या किसी भी state pcs की यही खासियत है कि कोई भी इंटरनेशनल लेवल पे अगर कोई मूवमेंट हो रहा है तो उसमें जो है वो उस राज्य की क्या भूमिका है, उस राज्य के नेताओं की क्या भूमिका है, उस राज्य की जनता की क्या भूमिका है, इससे संबंधित जो है सवाल आपको देखने को मिलेंगे। तो देख सकते हैं आपका ये सवाल दिख रहा है।
वही हम लोग बढ़ते हैं आगे की ओर और देखते हैं कि अगला सवाल क्या पूछा गया इस टॉपिक से। तो अगला सवाल आप लोग देख रहे हैं कि तेईस नंबर क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं कि अठारह ki kranti में कुंवर सिंह के योगदानों की आलोचनात्मक टिप्पणी करें। देखिए आपके सामने यहाँ पर देखने को मिल रहा है, मैं पूरा सवाल आप लोगों को दिखा देता हूँ। आलोचनात्मक परीक्षण करें। तो जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया कि अठारह ki kranti को जो है वो अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग नेताओं ने लीड करने का काम किया था। जिस तरह से, जिस तरीके से अगर लखनऊ की बात की जाएगी तो लखनऊ में बेगम हजरत महल ने इसको लीड करने का काम किया था। वहीं अगर दिल्ली की बात की जाएगी तो यहाँ पर बहादुर शाह जफर और बख्त खान ने इसको लीड करने का काम किया था। ठीक उसी तरीके से बिहार में जो है वो बाबू कुंवर सिंह ने इसको जगदीशपुर में जो है आप कह सकते हैं कि जो कि जगदीशपुर से संबंध रखते थे, इसको लीड करने का काम किया था और अंग्रेजों के काफ़ी छक्के भी छुड़ा दिए थे उन्होंने। अब अंततः आपने स, आप सब इस जो है वो परिणाम से वाकिफ़ है कि अंततः जो है वो भारतीयों की पराजय होती है। इसके कई सारे कारण थे, आप लोग इसको डिफाइन करके लिख सकते हैं। उसके बाद देखिए अठारह की क्रांति में कुंवर सिंह के योगदानों की आलोचनात्मक परीक्षण करें, तो ये था आपका एक सवाल। वह हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अगला सवाल क्या पूछा गया। देखिए बिहार में अठारह के विद्रोह के उद्भव के कारणों की विवेचना करें तथा उसकी असफलताओं का उल्लेखन करें। ये सवाल आपको पूछा गया है सैंतालीसवीं bpsc में दो हज़ार सात की परीक्षा में। तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ से कई सारे सवाल पूछे जाते हैं bpsc की परीक्षा में। इसके अलावा भी आपको कई सवाल पूछे गए हैं, मैं आगे आप लोगों को जाकर के दिखाता हूँ। और इस तरह के कंटेंट आपको बिहार जो है वो बिहार से संबंधित, साथ ही साथ आप कह सकते हैं कि नेशनल लेवल से संबंधित जो है आपको तैयार कर लेना है मेंस की परीक्षा के लिए। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं, उसके बाद देखते हैं अठारह सौ बत्तीस नंबर का क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कुंवर सिंह की भूमिका का मूल्यांकन करें। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जितनी भी चीज़ आपको पढ़नी है, साइंस या किसी भी चीज़, किसी भी क्षेत्र में आपको पढ़नी है, या आप कह सकते हैं कि अर्थव्यवस्था का अगर आप तैयारी कर रहे हैं मेंस के लिए, वहीं अगर आप हिस्ट्री की तैयारी कर रहे हैं, ज्योग्राफी की तैयारी कर रहे हैं, तो आपको बिहार से उसको रिलेट करके जरूर चलना है, क्योंकि सवाल अंततः वहीं से पूछे जाते हैं। देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कुंवर सिंह की भूमिका का मूल्यांकन करें। वह हम लोग आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं यहाँ से एक आध सवाल और देखने को आपको मिल सकता है। तो फ्रेंड्स ये थे आपके सवाल। आप देख सकते हैं कि तकरीबन पाँच से छः सवाल जो है इस टॉपिक से पूछे गए हैं पिछले कई वर्षों में। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि आप लोग इन चीज़ों को समझ चुके होंगे। और मैं आप लोगों को वीडियो समाप्त करने से पहले ये भी बता दूं कि आपको जो है इसी तरीके से सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक से, जैसे मैंने आपको जो है वो आज अठारह सौ सत्तावन ki kranti से संबंधित जो है वो महत्वपूर्ण सवाल आपको प्रोवाइड करवा दिया। इसके बाद आप जो है वो कला और संस्कृति से संबंधित, जैसे पटना कलम चित्रकारी है, या फिर आप कह सकते हैं कि मौर्य कला, मौर्य कला के भवन निर्माण जो है वह कला से भी बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं। उसके अलावा जो है वो आप कह सकते हैं कि पालकालीन स्थापत्य से संबंधित जो है वो कई सारे सवाल देखने को मिलते हैं और ये सब रिपीटेड सवाल होते हैं, पर हर एक दो वर्ष के बाद इन सभी सवालों को as same to same repeat कर दिया जाता है। तो क्यों ना हम पहले से इन सभी टॉपिक्स को तैयार कर लें ताकि एग्जाम में जाकर के लिखने में हमको आसानी हो सके। तो मैं आप लोगों को जो है वो इसी तरीके से वीडियो के माध्यम से समय समय पर हेल्प प्रोवाइड करवाता रहूँगा। तो चैनल से आप लोग जुड़ जाइए और इस तरीके के क्वेश्चंस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद। God bless you all.